हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में योद्धा series की अगली कॉमिक्स MAUT DEGA YODDHA का पहला भाग। समय की अथाह गंगा में तैरते दो लोक, देवताओं से बसा देवलोक और दुष्ट प्रवृत्ति के शैतानों का लोक काल लोक। आज दोनों लोकों की सेनाएं एक दूसरे के सामने थी। दुष्ट कालदेव, हमारे हाथों सैकड़ों बार पराजित होने के बाद भी हमें युद्ध के लिए ललकारने का साहस कहां से आ गया तुम में? लौट जाओ अपनी काल सेना को लेकर, अन्यथा इस बार पराजय के साथ तुझे मृत्यु का मुंह भी देखना होगा। इस बार मैं निश्चय विजयी होकर और आपकी उस पत्नी आरण्या को बंदी बनाकर वापस लौटूंगा जिसके मुकुट में लगा रत्न तुम्हारे लोक की समृद्धि और शक्ति का कारण है। और इस बार तुम मुझे ऐसा करने से नहीं रोक सकोगे, क्योंकि इस बार मैं सातवें काल लोक के देवता को प्रसन्न करके एक ऐसी शक्ति लाया हूं जो तुम्हारी सेना को तहस नहस कर डालेगी। ऐसे बड़े बोल तुम पहले भी कई बार बोल चुके हो। ऐसा नहीं है देव शिरोमणि, इस बार ऐसा नहीं है। अगर मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो अपने पीछे मुड़कर देख लो। पीछे मुड़कर देखने के साथ ही देव शिरोमणि के मसाबों ने ढेर सारा पसीना उगल दिया। ओह नहीं! दूसरे ही क्षण आक्रमण समाप्त कर डालो इस, इस शक्ति को। देव शिरोमणि के आदेश पर तुरंत ही सक्रिय उठे देवलोक के सैनिक, लेकिन सामना न कर पाए उस शक्ति का। भगदड़ मच गई देवलोक की सेना में। भागो, बचाओ! कुछ क्षणों बाद ही ये ये आप क्या कह रहे हैं देव? आपको उस दुष्ट कालदेव से बचाने का भी यही एक उपाय है देवी। आप कुमार को लेकर तुरंत ही राजमहल छोड़कर दूसरे आसमान पर मौजूद देवलोक चली जाएं। किंतु देव, यह किंतु परंतु का समय नहीं है देवी। आप तुरंत यहां से निकल जाएं। हम अपनी समस्त शक्ति को जुटाकर दुष्ट कालदेव और उसकी शक्ति को नष्ट करने का प्रयत्न करते हैं। ठीक है, जैसा आप उचित समझे। एक विशेष यान पर सवार होकर तुरंत ही रवाना हुई देव आरण्या। अपना ध्यान रखना देव, अब हम रणभूमि में पहुंचकर दुष्ट कालदेव से बेफिक्र होकर युद्ध कर सकते हैं। लेकिन जब देव शिरोमणि रणभूमि में पहुंचे तो उन्हें पता लगा, गजब हो गया देव, कालदेव को देवी आरण्या के लोक पलायन के बारे में पता चल गया, वह उनके पीछे गया है। ओह, वह समस्या बड़ी विकट थी। हम तो दुविधा में फंस गए थे, क्योंकि एक तरफ कालदेव से तुम्हारी माता जी को बचाना था और दूसरी तरफ उसकी शक्ति से अपने लोक और सेना को। आखिर हमने लोक और सेना को बचाना ही उचित समझा। हम कालदेव द्वारा लाई गई शक्ति से जूझ गए, लेकिन हम उसे भगाने के लिए कोई खास उद्यम नहीं करना पड़ा। लड़ते लड़ते ही अचानक वह शक्ति गायब हो गई। हम समझ गए कि ये सब कालदेव का किया धरा है। उसने उस शक्ति को वापस बुला लिया था, क्योंकि वह अपने उद्देश्य यानी तुम्हारी माताजी देवी अरण्य आरण्या को पकड़कर अपने काल चक्रव्यूह में कैद करने में सफल हो गया था। और फिर बाद में हमें पता चला कि मात्र देवी आरण्या को ही कालदेव में बंदी बनाया है। कुमार यानी तुम उनके साथ नहीं थे। हम तुम्हारे बारे में चिंतित हो उठे, लेकिन इस विषय में कुछ भी नहीं जान पाए, क्योंकि देवी अरण्या ही तुम्हारी तुम्हारे बारे में जानती थी कि तुम कहाँ हो।
वो तो बाद में हमें तुम्हारे बारे में तंत्राल की आत्मा से पता चला। काश तुम्हारे साथ साथ देवी अरण्या भी हमें मिल जाती, लेकिन शायद ऐसा होना संभव है, असंभव है, क्योंकि काल लोक में स्थित काल चक्रव्यूह से निकलकर उन्हें भला कौन लाएगा? हम हम अपनी माता श्री को काल चक्रव्यूह से निकाल कर लाएँगे। काल लोक काल लोक के इस धरा पर पाँव रखकर हमने इस बात का जयघोष कर दिया है कि अब हम अपनी जननी के ममता के उस आंचल को पाकर ही रहेंगे, जिससे हम बचपन से आज तक वंचित रहे। और सौगंध है हमें अपने पवित्र ढकमान घन की। अगर हमारे और उस आंचल के बीच आज मौत भी बाधा बनकर आ खड़ी हो तो उसे भी MAUT DEGA YODDHA। काल लोक के राजमहल का जर्रा जर्रा मानो उस ठहाके से गूंज उठा। <laughs> नहीं मारी गई है योद्धा की, मती मारी गई है योद्धा की जो इतना बढ़ चढ़कर बोल रहा है। जानता नहीं वह कि उससे, उसने भूल से उस लोक की धरा पर कदम रख दिया है जहाँ पर आने से मौत भी थर्राती है, क्योंकि काल लोक की धरा के एक एक इंच के हिस्से पर भयंकर संकट मौजूद हैं। उनके आगे योद्धा नाम का यह चूहा कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। <laughs> अचानक कालदेव की आँखों की शैतानी चमक और गहरी होती चली गई। फंस गया योद्धा, फंस गया बेचारा योद्धा। उसके जाल में जिसका नाम है शीशा, और उसके रूपों के होते हुए तू काल लोक की धरा पर ऐसे ही शान से दंदनाता रहेगा, ये तूने कैसे सोच लिया दुष्ट बालक? हमारे बढ़ते कदमों को रोकने का प्रयास मत कीजिए श्रीमान। शीशा, हम वो तूफ़ान है जो तुम्हारे रोके नहीं रोकने वाले। हट जाइए हमारे रास्ते से। तुम कितने भी बड़े तूफ़ान सही बालक, शीशा हर तूफ़ान को रोकना जानता है। और आपने यही नहीं, यही निश्चय कर लिया है तो ठीक है, चकनाचूर होने के लिए तैयार हो जाइए श्रीमान शीशा। ढकमानगन को घातक ढंग से संभाले जैसे ही आगे बढ़ा वो योद्धा वैसे ही। ओ ये क्या, ये श्रीमान शीशा तो बुरी तरह चमकने लगे। हमारी आँखें एकदम चुंधिया कर रह गई हैं, हमें कुछ दिख ही नहीं रहा। और कुछ दिखेगा भी नहीं, क्योंकि शीशा जब चमकता है तो ना तो किसी को कुछ देखने का मौका ही मिलता है और ना ही उसके नुकीले हथियारों से बचने का। योद्धा के शरीर में धंसकर उसे चीरने को, चीखने को मजबूर कर दिया शीशे के नुकीले टुकड़ों ने। तुरंत ही उसने अपना ढकमान गन आगे किया। उफ, इस बार भी शीशे के नुकीले टुकड़े हमारे शरीर में धंस जाने थे। रोकना होगा इन बरसते टुकड़ों की बारिश को। लेकिन कैसे? इन टुकड़ों को छोड़ने वाला शीशा तो हमें इस चकाचौंध में नज़र ही नहीं आ रहा। एक क्षण, शीशा नज़र नहीं आ रहा तो क्या? उसकी आवाज़ तो आ रही है। हा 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 हा। आवाज़ की दिशा की तरफ़ भी तो वार करके हमारा मतलब हल हो सकता है।
टकवान गन से निकले तीरों के तूफ़ान ने अपने काम को बखूबी अंजाम दिया। छनाक की आवाज़ हुई और फिर चकाचौंध खत्म हो गई। शीशे के टुकड़ों का यह ढेर और चकाचौंध का ना होना यह सिद्ध करता है कि हम शीशा को समाप्त करने में सफल हुए अपनी सफलता से खुश योद्धा उस ठहाके को सुनकर यूँ उछला जैसे सैकड़ों कांटे उसे एक साथ चुभा दिए गए हों। वह तेज़ी से पलट, पीछे पलटा। क्यों बालक? तुमने सोचा कि तुम शीशा को समाप्त करने में सफल हो गए? अरे नहीं रे बालक, तुमने शीशा को नहीं, उसके प्रतिरूप को समाप्त किया है। और रही चकाचौंध तो उसे तो मैंने तुम्हें खुश करने के लिए जानबूझकर खत्म कर दिया था। ओह, इसका तात्पर्य ये सभी शीशा के प्रतिरूप है, और मैंने वास्तविक समझ रहा था। वास्तविक तो इनमें सिर्फ़ एक ही है, जिसे हमने इन प्रतिरूपों में से ढूंढकर समाप्त करना है। तभी हम शीशा नामक इस शैतान से बच सकते हैं। और यह कार्य हमें तुरंत ही करना होगा, क्योंकि अगर शीशा ने अपनी चकाचौंध फिर फैला दी तो फिर हम मुसीबत में फंस जाएँगे। लेकिन हम इस कार्य को करें कैसे? इन प्रतिरूपों में से वास्तविक शीशा को पहचानने के लिए हम करें क्या? आई आई एक योजना मस्तिष्क में। अपनी योजना को कार्यान्वित करने के लिए योद्धा ने उठा ली मुट्ठी भर रेत और उसे बेहद फुर्ती का प्रदर्शन करते हुए शीशा के हर प्रतिरूप पर फेंकता चला गया। ओह, दूसरा ही क्षण। आप आप हैं वास्तविक शीशा, क्योंकि आपको, आपकी आँखों में ही हमारी उड़ाई रेत का प्रभाव हुआ है और चूँकि आपके सभी रूप शीशे में दिखने वाले आपके प्रतिरूप ही हैं, इसलिए उस पर रेत का कहीं असर होना था। अब आप, अब जब आप हमें मिल ही गए हैं तो फिर इन प्रतिरूपों की क्या आवश्यकता है? इन्हें तो नष्ट ही हो जाना चाहिए। छनाक छनाक। अब योद्धा ने अपने कदम कदम शीशे की तरफ़ बढ़ा दिए। हम्म हाँ तो श्रीमान, शीशा जी, अब आप हमें दिखाइए अपनी चकाचौंध का चमत्कार। उसकी आवश्यकता नहीं है दुष्ट। तेरे बढ़ते कदमों को रोकने के लिए शीशा के बाद बहुत से उपाय हैं। आह! योद्धा के हलक से चीख और शीशा के हलक से ठहाका गूंजा। बड़ा आगे कदम, बड़ा योद्धा, तेरे हर बढ़ते कदम को ऐसे ही छलनी करता रहेगा शीशा। इस बार योद्धा के कंठे से निकलने वाली चीख नहीं, मेघ सी गर्जना थी। एक योद्धा के सम्मान को ललकार कर बहुत बड़ी भूल की है आपने श्रीमान शीशा। हम आपको इस भूल का दंड अवश्य देंगे। और फिर खत्म हुआ शीशे का आतंक, लेकिन योद्धा भी अपने पैरों पर खड़ा न रह सका। पैरों में होती अत्यधिक पीड़ा ने उसे नीचे गिरने के लिए मजबूर कर दिया था। अपने पैरों में घुसे शीशे के नुकीले टुकड़ों को निकालने में व्यस्त हो गया योद्धा। उफ। कुछ ही पलों बाद अपने घावों की परवाह किए बगैर आगे बढ़ गया वह शूरवीर। अपने पाँव में होती अत्यधिक पीड़ा से विवश होकर हमें रुकना नहीं है। हमें काल चक्रव्यूह तक हर दशा में पहुंचकर उस देवी को वहाँ से मुक्त करना, कराना है, जो हमारी माता श्री है, जिनका दूध हमारी रगों में या नसों में लहू बनकर दौड़ रहा है।
आ, अगले ही पल माँ का ख्याल उस चट्टान सरी के पुरुष की आँखें नम करता चला गया। माँ! अचानक एक झटके ने उसे भावनाओं की भंवर से निकाला। ओ ये क्या? पानी की उस ज़मीन को साधारण ज़मीन समझने की भूल कर बैठा था योद्धा, जिसे सुधारने का उसे मौका ही ना मिला। पानी में नीचे बैठता चला गया वे और जा पहुँचा वहाँ, जहाँ का मंजर जैसे योद्धा की हड्डियों में हड्डियों में भी सहरन पैदा करने वाला था। उफ, जल के इतना नीचे भी कोई संकट हमारी प्रतीक्षा में खड़ा मिल सकता है, ये हमने नहीं सोचा था। जहाँ योद्धा की आँखों में हल्के भय और आश्चर्यजनक पुट था, वहीं कालदेव की आँखों में मक्कारी और उसके कंठ से उबलते ठहाकों में वहशीपन लबालब भरा हुआ था। हा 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 हा। सहयोग से शीशा से बच गया योद्धा नामक वह कीड़ा पत्थरों से कदापि नहीं बच पाएगा, क्योंकि पानी के रण क्षेत्र में उसे मात्र पत्थरों से नहीं, अपनी उखड़ती सांस से भी निपटना पड़ेगा। योद्धा यह तो युद्ध हारेगा, हर हाल में हारेगा। हा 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 हा। पागल सा नज़र आने लगा था काल लोक का वह शैतान, जबकि इधर पृथ्वी पर। तुमने जिस सूझबूझ और साहस का परिचय देते हुए मुख्यमंत्री महोदय को बचाया वह काबिल तारीफ़ है मैडम एक्स। लेकिन इससे तुम्हारे दामन पर लगा लापरवाही का दाग छूट नहीं जाता। तुम अभी भी उसकी जवाबदेह हो। आखिर सिक्योरिटी के सभी इंतज़ाम के बिना मुख्यमंत्री महोदय अपने निवास के बाहर कैसे निकल गए? सर, इस बारे में मैं अपना स्पष्टीकरण पहले ही दे चुका हूँ। मुख्यमंत्री महोदय ने जब बाहर जाने की इच्छा व्यक्त की तो मैंने उनसे अनुरोध किया था कि सुरक्षा के सभी इंतज़ाम कर लिए जाएँ, मगर उन्होंने मेरी बात नहीं सुनी। वह अकेले ही किसी गुप्त जगह पर जाना चाहते थे, शायद किसी से मिलने। किससे? इस बारे में आप मुख्यमंत्री महोदय से ही क्यों नहीं पूछते? हमने उनसे पूछा था, लेकिन वे कहते हैं कि गुप्त वाली कोई बात नहीं थी। उन्हें आम रूप से ही बाहर जाना था, इसलिए उन्हें जो सिक्योरिटी गार्ड मिला वो उनके साथ चल पड़ा। वे ये बात भी कहकर अपना पल्ला झाड़ लेते हैं कि सिक्योरिटी के इंतज़ाम को देखना उनका नहीं, सिक्योरिटी इंचार्ज का काम है। ओह, मुख्यमंत्री महोदय अपनी राजनीतिक छवि को उजली बनाए रखने के लिए अपने उस महिला मित्र के बारे में बताना नहीं चाहते, जिनसे वे गुप्त रूप से मिलने वाले थे। क्या सोचने लगी मैडम एक्स? हमारे सवालों का जवाब दीजिए। सर, जवाब वही है जो मैं पहले दे चुकी हूँ। मैं मुख्यमंत्री महोदय की बात मानने के लिए बाध्य थी। मैडम एक्स के इस जवाब ने जाँच कमेटी के प्रमुख श्रीकांत देसाई को भड़का दिया। अब तक देश में जितनी भी राजनीतिक हत्याएँ हुई हैं, वे शायद तुम जैसे लापरवाह अफसरों की वजह से ही हुई। विशिष्ट व्यक्ति की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी निभाते वक्त तुम जैसे भूल जाते हैं कि वे किसी विशिष्ट व्यक्ति के नहीं, बल्कि कानून और व्यवस्था के नौकर हैं, जिसका परिणाम होता है उस विशिष्ट व्यक्ति की हत्या। कोई भी उसे गोली मार देता है, कोई भी अपने शरीर पर बम बांधकर उससे लिपट जाता है और उसके परखच्चे उड़ा देता है। तुम जैसों की लापरवाही से कानून व्यवस्था और सुरक्षा प्रणालियाँ बदनाम होती है। But sir, don't say anything. जब तक इस केस की पूरी तरह जाँच नहीं हो जाती तो मैं लंबी छुट्टी पर भेजा जाता है। अब तुम जा सकती हो।
सिर झुकाए बाहर निकली मैडम एक्स। जाँच पूरी होने तक लंबी छुट्टी, यानी एक तरह से मुझे सस्पेंड ही कर दिया गया, क्योंकि जाँच पूरी होगी भी या नहीं ये कोई नहीं जानता। अपने घर की तरफ़ लौटती मैडम एक्स के मस्तिष्क में उथल पुथल मची हुई थी। इन सब घटनाओं से इसका तो पता चलता है चलता है कि मैं किसी षड्यंत्र की शिकार हुई हूँ, लेकिन मेरे खिलाफ ये सब षड्यंत्र रचने वाला है कौन? मैं मैं हूँ वो जिसने अपने अपमान का बदला लेने के लिए मैडम एक्स नाम की उस मछली को एक ऐसे जाल में फंसा दिया है जिसमें वह तड़पेगी, फड़फड़ाएगी, लेकिन निकल नहीं पाएगी। <laughs> इधर बुरी तरह परेशान मैडम एक्स जब अपने घर पहुँची तो उसकी परेशानी को और बढ़ा दिया स्नेहा की हालत ने। स्नेहा, मेरी बहन, क्या हुआ तुझे? ओह, आह! अटके अटके शब्द निकले तड़पती स्नेहा के गले से। आह, मेरे सारे बदन में आग लग रही है दीदी, मेरी सारी हड्डियाँ टूटती महसूस हो रही हैं मुझे दीदी, आह दीदी, आह। इसकी हालत बिगड़ती जा रही है, इसे तुरंत डॉक्टर के पास ले जाना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं योद्धा सीरीज की कॉमिक MAUT DEGA YODDHA के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।